Hello students, welcome back to Mandeep Education Academy YouTube channel. बच्चों आज हम class 11 physics term 2 के चैप्टर Waves में से एक बहुत इंपॉर्टेंट डेरिवेशन करने जा रहे हैं, जो कि है standing waves और stationary waves on stretched strings, खिंची हुई रस्सियों पर रुकी हुई तरंगे, <laughs> समथिंग लाइक that. ठीक है, ये एक डेरिवेशन है बच्चों रिलेटेड टू standing waves. तो standing waves का थोड़ा सा मैं इंट्रोडक्शन आपको दे देता हूं कि क्या होती हैं। सिर्फ वो उतना पार्ट मैं standing waves का यहाँ पे आपको बता देता हूं जो इस डेरिवेशन में आपको चाहिए। तो अगर आपको पहले से पता है standing waves क्या होती हैं तो, तो बहुत ही सिंपल डेरिवेशन है। अगर नहीं भी पता है तो उतना मैं बता देता हूं जितना इस डेरिवेशन के लिए चाहिए, तो आपको ये पूरा डेरिवेशन बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। डेरिवेशन को मैं समझा रहा हूं और इसके नोट्स का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं। तो डेरिवेशन यहां से समझ के उन नोट्स में से आप पढ़ के एज it is लिखा ना, आपको पूरे नंबर मिलेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फाइनल एग्जाम्स में बहुत स्कूल्स में आ चुका है और आता है हर साल, तो जरा इसको अच्छे से प्रिपेयर कर लें। Standing waves topic अगर आपके स्कूल में कराया गया है तो ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। तो standing waves क्या होती हैं बच्चों? Standing waves वो होती हैं जो एक, एक, एक गिवन रीजन में ही कंफाइंड होती हैं, लाइक यहां से लेकर यहां तक। अब जैसे जो मैं बोल रहा हूं, जो साउंड मेरे मुंह से निकल रहा है, तो ये जहां तक जाना, जब तक फेड नहीं हो जाता है चलता रहेगा। लेकिन एक, एक रस्सी है, एक रोप है, उस रोप का मैंने एक सिरा दीवार पे बांध दिया, सपोज यहाँ अपने किसी दोस्त को पकड़ा दिया, दोस्त तो है नहीं अब यहाँ पे, मैं अकेला हूं, तो मैंने दीवार पे बांध दिया, रस्सी भी नहीं है वैसे तो यहाँ, मैंने दीवार पे बांध दिया, और दूसरा सिरा रस्सी का मैंने पकड़ के ऐसे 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 किया, तो रस्सी में ट्रांसवर्स वेव्स बनती है ना, तो वो वेव्स रस्सी से बाहर तो नहीं जाएंगी, रोप में ही रहेंगी ना, मेरे हाथ से लेकर दीवार तक, दीवार से लेकर मेरे हाथ तक। तो इनको बोलते हैं standing waves. Standing waves इनको इसलिए बोलते हैं क्योंकि इनका जो पैटर्न है वो फिक्स्ड रहता है। नॉर्मली क्या होता है कि एक वेव चलती है तो अभी ये पार्टिकल ऑसिलेट कर रहा है, है ना। जैसे सपोज यहां पर वेव अभी पहुंची, तो वेव पहुंची जैसे यहां पर, तो ये पार्टिकल ऊपर नीचे ऑसिलेट करने लगा। ट्रांसवर्स वेव तो पता है ना आपको क्या होती है। जैसे डिस्टर्बेंस जब ऐसे जा रहा है तो जो पार्टिकल्स अगर डिस्टर्बेंस के परपेंडिकुलरली ऑसिलेट कर रहे हैं तो ऐसी वेव को बोलते हैं ट्रांसवर्स वेव, जैसे रोप पे ये जो वेव बनेगी। और अगर साउंड की बात करूं तो साउंड जब चलता है तो जैसे साउंड ऐसे जा रहा है तो पार्टिकल उसी लाइन के अलोंग ऑसिलेट करते हैं, that is the longitudinal wave. So हम ही, हम, हम ही अभी बात करेगा ट्रांसवर्स वेव की, ठीक है, हम बात करेंगे अभी ट्रांसवर्स वेव की, ठीक है। तो नॉर्मली जो प्रोग्रेसिव वेव है वो क्या है कि जैसे अभी इस पार्टिकल पे डिस्टर्बेंस पहुंचा तो ये ऑसिलेट करने लगा, फिर डिस्टर्बेंस आगे निकल गया, अब ये पार्टिकल ऑसिलेट करेगा, फिर और आगे निकल गया, तो थोड़ी देर बाद ये रेस्ट पे आ जाएगा, है ना। अभी इसने ऑसिलेट करना शुरू किया, फिर ये ज्यादा एम्पलीट्यूड से करेगा, फिर ये धीरे होगा, फिर रुक जाएगा। तो कभी ये कम कम एम्पलीट्यूड से ऑसिलेट कर रहा है, फिर ज्यादा से करेगा, फिर ज्यादा से करेगा, फिर कम से करेगा, फिर कम से करेगा, फाइनली रुक जाएगा। और डिस्टर्बेंस आगे निकल जाएगा तो आगे वाले पार्टिकल्स के साथ भी ऐसा ही होता रहेगा, फिर और आगे, फिर और आगे। So that is progressive wave. Standing wave में पैटर्न फिक्स रहता है, जो पार्टिकल रेस्ट पे है वो रेस्ट पे रहता है, जो पार्टिकल मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट से ऑसिलेट करता है वो मैक्सिमम से करता रहता है, तो एक फिक्स्ड पैटर्न बन जाता है।
अभी आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा, मैं विजुअलाइज करवाऊंगा आपको, ठीक है। तो ऐसी कुछ होती हैं standing waves. This lecture is not about standing waves, मैं सिर्फ उतना इंट्रो दे रहा हूं जितना इसमें आपको चाहिए, ठीक है। तो रस्सी में जब आपने रोप को बांध दिया दीवार से और एक आपने झटका दिया, सिर्फ एक टुम ऐसे, आवाज नहीं आएगी, तो ऐसा एक पल्स क्रिएट होता है उसमें, और ये पल्स आगे जाता है, आगे जाता है, आगे जाता है, और जब ये दीवार से टकराता है और वापस पलटता है तो इसमें फेज चेंज आ चुका होता है 180 का। ऊपर वाले का नीचे वाले में जो फेज डिफरेंस होता है वो 180 होता है, यानी इसके पार्टिकल इधर और इसके ठीक इधर ऑसिलेट कर रहे हैं तो ये 180, ये 180 का फेज चेंज आता है तभी जब एक रिजिड सॉलिड एंड से वेव टकराती है, तब ये 180 का फेज डिफरेंस आता है। उसके अपने कारण है, बट अभी हमको उनकी जरूरत नहीं है। वो न्यूटन्स थर्ड लॉ है कि ये दीवार के पार्टिकल्स को ऊपर की तरफ फोर्स लगाएंगे, दीवार के पार्टिकल इनको नीचे की तरफ फोर्स लगा देंगे तो नीचे की तरफ ऑसिलेट करने लगते हैं, बट हम उसमें नहीं जा रहे हैं, ठीक है ना। तो हमें सिर्फ ये देखना है कि जब वेव गई, रिजिड एंड से टकराई और वापस लौटी, तो ओरिजिनल वेव का इससे क्या डिफरेंस है। एक तो डायरेक्शन का डिफरेंस है, ये पॉजिटिव एक्स एक्सिस में गई सपोज, तो जो टकरा के आ रही है वो नेगेटिव एक्स एक्सिस के अलोंग चल रही है। दूसरा फेज का डिफरेंस है, इसमें और इसमें पाई के फेज का डिफरेंस है। पाई का फेज डिफरेंस आता है ना ऐसे, ये जो वेव है ये ऐसे है, और जो फेज डिफरेंस अभी तक आपको नहीं पता है तो प्लीज जरा पता लगा लें कि क्या होता है, बहुत बार मैं डिस्कस कर चुका हूं। इन दोनों Waves में पाई का फेज डिफरेंस है, तो ऐसी पाई के फेज डिफरेंस वाली Waves जो हैं यहां पर बन जाती हैं, ठीक है। तो नहीं भी पता है कि पाई का फेज डिफरेंस है तो याद कर लें, अभी के लिए आपको डेरिवेशन समझ में आ जाएगा। तो ये दोनों Waves, अगर अभी तो हमने एक पल्स छोड़ा, लेकिन अगर मैं लगातार ऐसे ऐसे कर रहा हूं तो ये बहुत सारी Waves जाएंगी और ये खुद ही टकराकर वापस आएंगी, तो जाने वाली Waves के साथ सुपर इंपोज करेंगी तो standing waves बनेंगी। Standing Waves की यही प्रॉपर्टी है कि जब दो बिल्कुल आइडेंटिकल Waves अपोजिट डायरेक्शन में आके एक दूसरे के ऊपर सुपर इंपोज करती हैं तो standing Waves बनती हैं। लेकिन आइडेंटिकल Waves हम कहां से लाएं, दो बिल्कुल एक जैसी Waves हम कहां से लाएं, तो ये ऐसे ही बनती हैं कि वही वेव जाती है, रिजिड एंड से टकराती है, वापस आती है, चाहे रिजिड एंड से ना टकराए किसी दूसरे एंड से टकराए, तो वही रिफ्लेक्ट होकर जब वापस आती है खुद से सुपर इंपोज करती है तो standing Waves बन जाती है। अब रस्सी में ये जो standing Waves बन रही हैं इनका हमने साइंस पूरा देखना है। अब रस्सी को अगर आप बहुत जल्दी जल्दी ऐसे ऐसे ऐसे, चाहे आपने दूसरा एंड दीवार पे टिका रखा हो, चाहे दोनों एंड्स दीवार पे टिका टिका रखे हो, बीच में से आप जन करो उसको, चाहे दोनों एंड्स किसी ने पकड़े हो, रस्सी में Standing Waves बनेगी तो उसका क्या साइंस होगा, किसी भी तरीके से बने तो ऐसा पैटर्न आपको दिखाई देगा रस्सी में, ऐसा।
ये है इसका जो ओरिजिनल था बीच वाला हिस्सा। तो ये पैटर्न ना आपको बहुत जल्दी जल्दी अगर आप ऑसिलेट करोगे बहुत जल्दी जल्दी तो ये भी बनेगा। देखो ये ऐसे गया ना, तो ये इतनी जल्दी जल्दी हो रहा है कि ये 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 पल्स ऐसे गया, टकरा के ऐसे वापस आया, तो फिर वेव ऐसी बनी और जाने वाली ऐसी बनी, आने वाली ऐसी बनी। ये इतनी जल्दी जल्दी हो रहा है कि आपको एक ऐसा पैटर्न नजर आएगा रस्सी में, है ना, आता है ना। इसका मतलब ये नहीं कि दो रस्सियां हो गई हैं, ये ये एक ही रस्सी है भाई, ये दो रस्सियां नहीं हुई हैं। ये बहुत जल्दी जल्दी दिखाई देता है आपको, तो ऐसा पैटर्न बनता है। तो हम ये देखेंगे ऐसा पैटर्न क्यों बनता है। एक दो तीन चार, ये चार ही ऐसे बनेंगे या ज्यादा बनेंगे, कब कितने बनेंगे, ये सारी चीजें, ठीक। तो शुरू करें बच्चों। ओके, तो हम ये मान लेते हैं कि जो वेव गई है, जो वेव गई है जुर्र, उसकी इक्वेशन है A sine omega t minus k x, क्योंकि जब वेव पॉजिटिव एक्स एक्सिस की तरफ जाती है तो इस इक्वेशन में माइनस का साइन आता है, तो वो माइनस का साइन हमने लगा दिया। अब जब ये वेव एक रिजिड एंड से टकरा के वापस आएगी, उसकी इक्वेशन हम ले लेते हैं ये, तो क्या फर्क होगा? फर्क ये होगा कि एक तो माइनस एक्स की जगह प्लस एक्स हो जाएगा क्योंकि डायरेक्शन बदल गई, दूसरा इसमें पाई का फेज चेंज आ गया है तो प्लस पाई हो जाएगा, ठीक है। ये दोनों वेव्स जब सुपर इंपोज करेंगी, ये दोनों वेव्स जब सुपर इंपोज करेंगी तो क्या होगा? स्टैंडिंग वेव बनेगी। पर पहले ये देखो कि साइन 180 प्लस थीटा क्या होता है। साइन 180 प्लस थीटा होता है minus sine theta, third quadrant. तो यहां पे माइनस आ गया है और थीटा एज इट इज हमने लिख दिया है। थीटा कौन सा था? ये पूरा थीटा था। अब माइनस तो आना ही चाहिए क्योंकि वो तो लॉजिकल है ना, y मतलब y ही तो नेगेटिव हुआ है, y यही तो होता है, ये y, और टकराने के बाद ये हो गया ये, तो एक तो x का साइन चेंज हुआ और एक y का साइन चेंज हुआ, है ना। ऑसिलेशन की भी डायरेक्शन बदल गई, वेव की भी डायरेक्शन बदल गई, तो इसलिए यहां बाहर माइनस आया इस पाई की वजह से, ठीक। ये दोनों जब सुपर इंपोज करेंगी तो जो वेव पैदा होगी उसका जो, उसकी जो डिस्प्लेसमेंट है वो क्या होगी, y1 plus y two, ये दोनों ऐड हो जाएंगे। ऐड मतलब कहीं पर ऐड होंगे कहीं पर सब्ट्रैक्ट होंगे। साइन थीटा पॉजिटिव भी होता है नेगेटिव भी होता है, तो इसकी वैल्यू कभी पॉजिटिव आएगी कभी नेगेटिव आएगी, इसकी कभी पॉजिटिव आएगी कभी नेगेटिव आएगी। तो जो भी एडिशन सब्ट्रैक्शन के बाद हमको मिलेगा फाइनली वो रिजल्टेंट वेव की डिस्प्लेसमेंट होगी ये। तो वो क्या होगी, ए कॉमन आ गया, इसको और इसको ऐड किया ना, ए कॉमन आ गया, तो यहां बचा sine omega t minus k x minus sine omega t plus k x. अच्छा, sine C minus sine D का फॉर्मूला क्या होता है? Sine C minus sine D का फॉर्मूला क्या होता है? Two sine C minus D upon two cos C plus D upon two. Maths है, नहीं पता तो सुन लो। साइन के साथ एक थीटा है, माइनस साइन के साथ दूसरा थीटा है, तो आपको लिखना है, आपको लिखना है टू साइन पहला थीटा माइनस दूसरा थीटा बाय टू कॉस पहला थीटा प्लस दूसरा थीटा बाय टू, और इसको सॉल्व करना है। सॉल्व तो करेंगे ही ना सर, ऐसे थोड़ी छोड़ देंगे। क्या क्या कटा, क्या क्या कटा, ओमेगा टी कटा, यहाँ पे के एक्स कटा, और ये टू बाहर ले आओ, two A sine minus k x minus k x minus two k x divided by two minus k x cos two omega t by two cos omega t. और साइन ऑफ माइनस थीटा क्या होता है? माइनस साइन थीटा होता है, तो ये माइनस बाहर आ जाएगा, minus two A sine k x cos omega t. This is the equation for standing wave. Rope पे जो स्टैंडिंग वेव बन रही है उसकी इक्वेशन ये है। ये इक्वेशन आपको क्या देगी कि एक्स डिस्टेंस पर जो पार्टिकल है, सपोज ये वाला, वो एक्स डिस्टेंस पर जो पार्टिकल है टी इंस्टेंट पे उसका वाई क्या होगा। ये पार्टिकल ऊपर नीचे जा रहा है ना, तो ठीक पांच सेकंड बाद या छह सेकंड बाद इतनी दूरी पे जो पार्टिकल है उसका वाई क्या होगा, ये आपको यहां से मिल जाएगा। ठीक, तो हमें मिल भी जाएगा तो हम क्या करें, तो मैं बताता हूं क्या करना है। आप ये सोचो, मान लेते हैं कि जो रोप है उसकी लेंथ है एल, यहां से ये जीरो से लेकर ये रस्सी की पूरी जो लेंथ है वो एल है, तो ये वाला पॉइंट कितना हो गया एल कॉमा जीरो, है ना। ये ओरिजिन ले लें, इसके कोऑर्डिनेट्स हो गए जीरो जीरो, और ये इस आखिरी पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स हो गए एल जीरो, क्योंकि इस रस्सी की पूरी लेंथ है एल। ठीक है, अच्छा, ऐसे पॉइंट्स जो परमानेंटली रेस्ट पर रहते हैं, जो ऑसिलेट करते ही नहीं है, ऐसा पैटर्न मिलता है ना रस्सी में, स्टैंडिंग वेव में, तो ये वाले पॉइंट्स जिनको मैं मार्क कर रहा हूं, these points are at permanently rest, these points are permanently at rest, इनको बोला जाता है नोड्स। क्या बोला जाता है? नोड्स। और ये वाले पॉइंट्स ये लगातार मैक्सिमम एम्पलीट्यूड से ऑसिलेट कर रहे हैं। ये रस्सी नहीं है बच्चों, यही रस्सी ऊपर जाएगी, तो ये वाला पॉइंट सबसे ज्यादा ऑसिलेट कर रहा है, इनको बोला जाता है एंटी नोड्स। ठीक है, तो एक बात तो पक्की है कि एंड में रस्सी के क्या बनता है? नोड बनता है। एंड में क्या बनता है? नोड बनता है। तो मैं ये बोल सकता हूं कि अगर x जो है वो L है तो y zero होगा। भाई y ही तो वर्टिकल डिस्प्लेसमेंट है, तो इस वाले पॉइंट की वर्टिकल डिस्प्लेसमेंट जीरो है, तो अगर x L है तो y zero है। तो जरा इस इक्वेशन में डालें, ये इक्वेशन यही तो कहती है रस्सी के हर x और y के बीच का रिलेशन है ये। तो जरा y को जीरो डालें और जब हम x को L डालेंगे minus two A sine K L, sir इससे मिलेगा क्या, अभी बताते हैं। सब कुछ जीरो, ये भी जीरो, ये भी जीरो, उधर आके पुड़ुक जीरो हो गया, तो हमें ये मिलेगा साइन के एल जीरो। और साइन थीटा जीरो कहां कहां पे होता है? साइन थीटा जीरो होता है एन पाई पे, zero pi, two pi, three pi, four pi, five pi, six pi, seven pi, इन सब पे साइन थीटा क्या होता है? जीरो होता है। तो मैं ये लिख सकता हूं कि sine K L is equal to sine n pi, N है ये एन, एन, साइन से साइन हट गया, K L equal to n pi. K क्या होता है? Angular wave number. इससे निकाल क्या रहे हो सर? <laughs> अभी बताते हैं बेटा, पहले देख तो लो तुम, बस स्टेप समझ लो, अभी पता चल जाएगा कि इससे हम निकाल क्या रहे हैं। के होता है two pi by lambda equal to n pi, pi से पाई कटा, एंड फाइनली हमारे पास एक रिलेशन आया L equal to n lambda by two, L equal to n lambda by two. यही हमारा मेन रिलेशन है, इसी को हम आगे इस्तेमाल करने वाले हैं। अब हमें पता चलेगा कि हमने निकाला क्या। तो सुनो, हाँ तो देखो n की वैल्यू क्या क्या हो सकती है। अभी बताया ना, ये n आया कहां से था? n पाई से। और n की वैल्यू इंटीजर हो सकती है, क्योंकि अगर n की वैल्यू इंटीजर नहीं होगी तो n पाई कुछ और आ जाएगा जहां पे साइन थीटा जीरो आएगा ही नहीं। तो ये कंडीशन जहां से आई है वहां से हमें ये पता चलता है n can only be a positive integer but n can not be zero, क्योंकि अगर n को जीरो डालूंगा लेंथ जीरो हो जाएगी, रस्सी गई, लेंथ जीरो मतलब रोप है ही नहीं। तो let's start with n equal to one, लेकिन उससे मिलेगा क्या अभी बताते हैं। अगर मैं n को वन डालता हूं तो L इक्वल टू मुझे मिलेगा लैम्डा बाय टू। L मतलब रस्सी की लेंथ और लैम्डा बाय टू मतलब आधी वेवलेंथ, यानी पूरी रस्सी में आधी वेव बनेगी। अब हमें पता है कि n की minimum possible value is one, क्योंकि n zero नहीं हो सकता, मैंने आपको बता दिया। तो n की मिनिमम पॉसिबल वैल्यू वन है और n अगर वन है, इससे कम तो पॉसिबिलिटी है ही नहीं। तो मिनिमम पॉसिबिलिटी रस्सी में standing waves बनने की क्या है, स्ट्रिंग में स्टैंडिंग वेव बनने की मिनिमम पॉसिबिलिटी क्या है कि पूरी लेंथ में आधी वेव बनेगी। और जब पूरी लेंथ में आधी वेव बनेगी तो वो पैटर्न कैसा दिखाई देगा, वो पैटर्न दिखाई देगा आधी वेव, ये पूरी रस्सी है, आधी वेव, आधी वेव कैसी होती है, ऐसी होती है ना, ये, ये पूरी वेव है, सिर्फ इतना पार्ट, तो ये ऐसे जाएगा और ऐसे ही वापस आ जाएगा ऐसे, तो मैं इसको ऐसे बना दूं, ठीक है, ऐसा। ये चाहे हमने इधर दोनों तरफ से बांध रखी है, चाहे एक तरफ से पकड़ रखी है। अब हम अगर दोनों तरफ से बांध रखी है तो बीच में टन ऐसा पैटर्न बन गया। अगर ऐसा पैटर्न बन गया तो समझ जाओ एन वन है। और इस तरीके से जब स्टैंडिंग वेव बनती है, इस पैटर्न को बोला जाता है फर्स्ट मोड ऑफ वाइब्रेशन, कि पहला यही तरीका है रोप में स्टैंडिंग वेव बनाने का, या first normal mode of vibration, ठीक है, पहला है ये। अब हम ये देखें कि हम कितनी फ्रीक्वेंसी से ऑसिलेट करें स्ट्रिंग को कि ऐसा पैटर्न मिले, कितनी फ्रीक्वेंसी से ऑसिलेट करें। देखें जरा फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला क्या होता है। एक वेव के लिए फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला होता है वेलोसिटी बाय वेवलेंथ, और कई वेवलेंथ्स आनी है, एन को डिफरेंट डिफरेंट पुट करके लैम्डा डिफरेंट आएगा, तो एन को जब मैंने वन पुट किया तो मैं लैम्डा को लैम्डा वन डाल देता हूं और फ्रीक्वेंसी को न्यू वन डाल देता हूं, ठीक है। एक स्ट्रिंग में ट्रांसवर्स वेव की वेलोसिटी का फॉर्मूला होता है under root T by M. अगर आपको नहीं पता तो सुन लो। T is the tension in the string and M is the mass per unit length. It is not the total mass of the string, it is mass per unit length of the string. तो under root T by M, V ये हो गया, और lambda one, lambda one is two L. तो फ्रीक्वेंसी आ गई one upon two L under root T by M. इतनी फ्रीक्वेंसी से देखो इसकी कोई वैल्यू आएगी ना, आपको स्ट्रिंग की लेंथ पता है, टेंशन पता है, मास पर यूनिट लेंथ पता है, तो आपने वैल्यूज यहां डाल दी तो ये कुछ वैल्यू आएगी हर्ट्स में। इतनी फ्रीक्वेंसी से अगर आप उसको ऑसिलेट करोगे, इतनी फ्रीक्वेंसी समझते हो कितनी बार एक सेकंड में ऐसे ऐसे करना पड़ा है ना, इतनी फ्रीक्वेंसी से अगर आप उसको ऑसिलेट करोगे तो ऐसा पैटर्न बन जाएगा उसके अंदर, इससे कम पॉसिबल नहीं। इसके बाद नेक्स्ट पॉसिबिलिटी क्या है, जब एन को हम टू डालेंगे यहां पे, क्योंकि n can only be integer and that is called the second normal normal mode of vibration. पर पहले कुछ टर्म समझ लो। इस वाली फ्रीक्वेंसी को बोलते हैं फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी और फंडामेंटल नोट, फंडामेंटल नोट और फर्स्ट हार्मोनिक, क्या बोलते हैं, फर्स्ट हार्मोनिक, पहला जो मोड है वाइब्रेशन का, वो क्या है? फर्स्ट हार्मोनिक, ठीक है। अब एन को अगर मैंने टू डाला, अगर यहीं पर एन को टू डाला तो टू से टू कट गया, L इक्वल टू लैम्डा आएगा, यानी पूरी रस्सी में पूरी लेंथ लैम्डा के बराबर हो जाएगी। यानी अब जो पैटर्न बनेगा वो बनेगा ऐसा, ऐसा, है ना, ऐसा। और ये कितनी फ्रीक्वेंसी पे बनेगा, इसको लैम्डा टू लिख देते हैं। ये कितनी फ्रीक्वेंसी पे बनेगा, one upon lambda two under root T by M, वही फॉर्मूला लगा दिया फिर से we by lambda का। और लैम्डा टू क्या है, one upon L under root T by M. अगर आप इसको इससे कंपेयर करो तो एक नीचे यहां टू था, यहां नहीं है, तो ये जो है इसका डबल है। तो हम ये बोल सकते हैं कि nu two is two times nu one, है ना, nu two is two times nu one, यानी डबल फ्रीक्वेंसी। आप इसको ऐसे ऐसे ऑसिलेट कर रहे हो, अगर आप इसको डबल फ्रीक्वेंसी से, जितनी फ्रीक्वेंसी से पहले कर रहे थे उससे डबल फ्रीक्वेंसी से ऑसिलेट करने लग जाओ तो वो पैटर्न बदल के, इससे बदल के ऐसा हो जाए। आप रस्सी से ऐसा करके देख सकते हो, लेकिन जिन लोगों ने किए हुए हैं, यूट्यूब पे वीडियो डाले हैं, उनका मैं एक वीडियो का लिंक शेयर कर दूंगा, बहुत बढ़िया सा, वहां से आप देख लेना, आपको बिल्कुल विजुअलाइज हो जाएगा कि मैं कह क्या रहा हूं, ठीक है। डबल फ्रीक्वेंसी से अगर ऑसिलेट करने लगो तो पूरी लेंथ में एक पूरी वेव बन जाएगी, ये इसका कहना है, ठीक है, और ये सच भी है। This is called the second mode of vibration और second normal mode of vibration, और इस फ्रीक्वेंसी को बोलते हैं सेकंड हार्मोनिक। क्यों? Because ये फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी का कौन सा मल्टीपल है? सेकंड, तो सेकंड हार्मोनिक। अगर ये थ्री म्यू वन आ जाता तो इसको थर्ड हार्मोनिक बोलते, ऐसा नहीं है कि सेकंड वाले को सेकंड हार्मोनिक बोलते, वो क्या मल्टीपल आ रहा है फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी का, that is harmonic. और इसका नाम है first overtone. First overtone, overtone का मतलब होता है फंडामेंटल के बाद वाला, और फर्स्ट मतलब फंडामेंटल के बाद वाला पहला, फंडामेंटल के बाद वाला पहला is first overtone. ये जो भी आएगा ये सेकंड ओवरटोन होगा। तो क्या आएगा? अब third normal mode of vibration में हम एन, एन को थ्री डाल दें तो एल क्या होगा? एल होगा थ्री लैम्डा, इसको थ्री ले लेता हूं मैं, by two, so it is one point five lambda, यानी कि डेढ़ वेव, वन पॉइंट फाइव वेव्स बनेंगी पूरी रस्सी में। और ये कब होगा? तो वन पॉइंट फाइव वेव, एक वेव और आधी वेव और ऐसे, ये ठीक है, दिखेंगी ऐसी बच्चों, और दो रस्सियां नहीं है ये, जल्दी जल्दी करोगे तो ऐसा पैटर्न दिखाई देगा। और ये कब बनेगी, ये कितनी फ्रीक्वेंसी पे बनेगी? ये फ्रीक्वेंसी पे बनेगी न्यू थ्री पे, which is, uh, T by M one upon lambda, lambda three, यहां से लैम्डा थ्री क्या आएगा, टू एल बाई थ्री, तो टू एल नीचे चला जाएगा, थ्री ऊपर चला जाएगा। तो अगर मैं इससे कंपेयर करूं तो हम क्लियरली देख सकते हैं कि जो न्यू थ्री है वो थ्री टाइम्स न्यू वन है। मतलब अगर तीन गुना और फ्रीक्वेंसी से ऑसिलेशन शुरू कर दें तो वो पैटर्न इससे बदल के इसमें चेंज हो जाए, ठीक है। इस, इन दोनों के बीच में कोई पैटर्न पॉसिबल नहीं है, इन दोनों के बीच में कोई पैटर्न पॉसिबल नहीं है। So this is first normal mode of vibration, second, third, और इस फ्रीक्वेंसी को बोलेंगे थर्ड हार्मोनिक और सेकंड ओवरटोन। और सिमिलरली चलते चलते एनथ वाली जो एनथ नॉर्मल मोड की जो फ्रीक्वेंसी है वो एन टाइम्स न्यू वन आएगी, यानी कि N upon two L under root T by M. ठीक, समझ गए? ओके। जाते जाते एक दो और इंपॉर्टेंट चीजें बता दूं। नंबर ऑफ नोड्स कितने बन रहे हैं, यहां पे एन वन है तो दो नोड, यहां पे एन टू है तो तीन नोड, यहां पे एन थ्री है तो चार नोड, यानी number of nodes N plus one है। और एंटी नोड्स, एक एंटी नोड, एन दो है तो दो एंटी नोड, एन तीन है तो तीन एंटी नोड, यानी number of anti nodes N है। और position, position of nodes and anti nodes, nodes zero पे, एल बाय एन पे, टू एल बाय एन पे, थ्री एल बाय एन पे और एन एल बाय एन पे, यानी कि एल पे बनेगा। देख लो अभी समझाता हूं इसका मतलब क्या है। एल है ये भाई, एल है, एल एन है जैसे थ्री, इसके लिए एन है थ्री है ना, तो पहला नोड बना जीरो पे, दूसरा एल बाई थ्री पे, ये एल बाई थ्री ही तो है, ये दूसरा नोड है एल बाई थ्री, दूसरा टू एल बाई थ्री यहां पे, तीसरा थ्री एल बाई थ्री यानी एल यहां पे, है ना। तो ये जनरल फॉर्मूला है कि नोड्स कहां कहां बनेंगे, एंटी नोड्स कहां बनेंगे, एंटी नोड्स कहां बनेंगे। हर दो नोड्स के बीच में एंटी नोड होता है, तो जो भी ऑड वाले हैं यहां पे उनको जरा डिवाइड कर दो टू से, जिनका कोएफिशिएंट ऑड है, जैसे एल बाय एन, तो एल बाय टू एन पे पहला एंटी नोड बनेगा, क्योंकि इवन वालों को डिवाइड करूंगा कि टू एल बाय टू, तो टू से टू कट जाएगा, एल पे, एल पे तो एंटी नोड नहीं बन रहा ना, नोड बन रहा है, तो ऑड वालों को डिवाइड करते जाओ टू से, ये एंड सो ऑन। तो देख लो इसके लिए पहला एंटी नोड कहां बनेगा, एल बाय टू इंटू, इसके लिए एन थ्री है ना, तो एल बाय सिक्स पे, तो ये रहा ना पहला एंटी नोड। अगर आप इसको छह हिस्सों में डिवाइड करो, एक दो तीन चार पांच छह, तो एल बाय सिक्स पे पहला बन रहा है, थ्री एल बाई सिक्स यानी एल बाई टू पे दूसरा बन रहा है, फाइव एल बाई सिक्स पे तीसरा बन रहा है, ठीक। अगला बनेगा seven L by six, seven L by six is more than L, तो रस्सी के बाहर निकल गए, तो बस तीन ही एंटी नोड्स बनेंगे इस तरीके से, ठीक। तो ये है डेरिवेशन, बहुत इंपॉर्टेंट है, नोट्स इसके दे दिए हैं डिस्क्रिप्शन में, वहां से प्रिपेयर कर लेना। मैं आपसे मिलता हूं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए ऑल the very best.